अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए हैं। आज के ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में kitchen tips लेके आए बहुत ही किचन का काम आने वाला है और बहुत ही किचन का पैसा बचत होने वाला है। समय और पैसा आपका दोनों बचेगा। चलिए यहाँ पर हम पहला टिप्स दिखा रहे हैं आलू लेकर के। यहाँ पर हम एक आलू लिए हैं, एकदम फ्रेश आलू लिए हैं। आलू कोई भी नहीं लेना है, एकदम अच्छी तरह से देख करके आलू लेना है और एकदम फ्रेश लेना है। जो सादा आलू रहता है वही वाला लेना है, इसमें बहुत ही आपका फ़ायदा करेगा। अब यहाँ पर हम आलू का छिलका को हम छीलेंगे। एक आलू से यहाँ पर हज़ारों रुपया का बचत होने वाला है। अब यहाँ पर हम आलू का छिलका को अच्छी तरह से छील लिए हैं। अब यहाँ पर हम आलू को क्या करेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोगों को पता चलेगा। इसी तरह से हम छील लिए हैं और छिलका को हम साइड में हम रख देंगे। अब आलू को हम क्या करेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। यही वाला अगर हम जाते हैं मार्केट खरीदने तो बहुत ही पैसा खर्च हो जाता है और समय भी बर्बाद हो जाता है और ना ही आपका यहाँ पर समय बर्बाद होगा और ना ही आपका कहीं जाना पड़ेगा। हज़ारों रुपया का अगर बचत करना है तो इस तरह करिए, आपका बहुत ही पैसा भी बचत हो जाएगा और समय भी बचत हो जाएगा। अगर ये वाला टिप्स आप लोग को अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग लाइक करते कमेंट करते तो बहुत ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पर हम अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिए हैं और आलू का जितना भी रस है सब हम निकाल लेंगे निचोड़ करके। यहाँ पर हम अच्छी तरह से निचोड़ करके हम आलू का रस को निकाल लिए हैं। आलू जब भी लीजिएगा तो एकदम फ्रेश लेना है और वाइट वाला आलू लेना है, तब जाके आपका बहुत ही जल्दी काम करेगा। अब यहाँ पर हम एक कटोरा लेंगे और जितना भी यहाँ पर हम रस निकाल करके रखें वो हम छन्नी से छान लेंगे। ज़रा सा इसमें आलू का जो रेसा रेसा है वो नहीं जाना चाहिए। अब यहाँ पर हम छान लिए हैं। अब यहाँ पर हम दिखाते हैं एक चीज़ क्या यहाँ पर डालेंगे। टिप्स आप लोग को अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों। आप लोग लाइक करते कमेंट करते तो बहुत ही अच्छा लगता है। लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया उसी तरह। अब यहाँ पर हम एकदम एक फ्रेश नींबू लेंगे और आधा हम नींबू को काट करके हम थोड़ा सा यहाँ पर हम डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है, तीन से चार बूंद यहाँ पर डालना है और अच्छी तरह से यहाँ पर मिला लेना है आलू के रस में। यहाँ पर और कुछ नहीं लेना है। अगर आपका चेहरा फुंसी वगैरह हुआ है, चाहे धब्बा वगैरह हुआ है तो अच्छी तरह से चेहरे में लगा लीजिए। वाला हम आजमा करके देखें, फिर हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं, ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। अब यहाँ पर हम हाथ में लगा करके दिखाते हैं किस तरह लगाना है। थोड़ा सा लेना है और इस तरह करके अच्छी तरह से मिला लेना है। हाँ करके और सप्ताह में एक बार दो बार लगा लीजिए, फिर आपका एक भी फुंसी नहीं रहेगा चेहरा में और नहीं दाग धब्बा रहेगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से मिला लिए हैं। बीस मिनट रहने दीजिएगा, फिर आप चेहरे को धो लीजिएगा, चाहे हाथ को धो लीजिएगा फ्रेश पानी से। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम पटल लिए हैं, पटल को क्या करेंगे दिखाते हैं। अक्सर क्या होता है, हम लोग मार्केट जाते हैं, मार्केट से हम लोग ले आते हैं और पटल ज़्यादा देर तक रहता नहीं है, एक से दो दिन के बाद ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर हम कैसे रखेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। अक्सर क्या होता है, गर्मी का सीज़न में लाइट नहीं रहता है, एक दिन दो दिन नहीं आता है। तो यहाँ पर सब्जी को हम कैसे रखेंगे दिखाते हैं, वो भी एकदम फ्रेश रहेगा, एक भी ख़राब नहीं होगा और आपका तीन से चार दिन पटल रह जाएगा, ख़राब नहीं होगा। जिस तरह मार्केट से ख़रीद के लाते हैं उसी तरह एकदम रहेगा, फ्रेश रहेगा। अब यहाँ पर हम एक बर्तन में पानी लिए, पानी लेने के बाद पटल को यहाँ पर हम छोड़ दिए हैं। से पंद्रह मिनट के लिए हम छोड़ देंगे पानी में और अच्छी तरह से पटल मेरा फ्रेश हो जाएगा। अब यहाँ पर हम कैसे रखेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। यहाँ पर हम 10 से पंद्रह मिनट हम छोड़ दिए थे पटल को। उसके बाद यहाँ पर हम एक टोकरी में निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से आपका पटल एकदम फ्रेश रहेगा, लगेगा अभी हम मार्केट से ख़रीद के लाएँ एकदम उसी तरह फ्रेश रहेगा। क्या होता है, पटल सूख जाता है या तो पक जाता है, ना ही यहाँ पर सूखेगा और नहीं पकेगा। अब यहाँ पर हम एक कॉटन का कपड़ा लिए हैं, देखिए कपड़ा को अच्छी तरह से हम भिगा लेंगे, इसी पानी से हम भिगा लेंगे। ख़राब हो जाता है तो पैसा भी बर्बाद हो जाता है, वो फेंका जाता है, नहीं यहाँ पर फेंकाएगा नहीं पैसा बर्बाद होगा। छोटा सा मेहनत में आपका बहुत ही पैसा भी बचत हो जाएगा और समय भी बहुत ही बचत हो जाएगा। दो दिन भी लाइट नहीं आएगा तो आपका सब्जी बर्बाद नहीं होगा, बाहर में रहने से भी बर्बाद नहीं होगा और नहीं आपका फेंकाएगा। अब यहाँ पर हम कपड़ा को हल्का हल्का निचोड़ लिए हैं, ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, हल्का हल्का निचोड़ना है और थोड़ा कपड़ा में पानी रहना चाहिए तब जाके आपका पटल एकदम फ्रेश रहेगा। अब यहाँ पर हम एक टोकरी लेंगे, टोकरी के ऊपर यहाँ पर हम कपड़ा को बिछा देंगे। जब हम लोग मार्केट जाते हैं लेने के लिए तो देखते हैं गर्मी का सीज़न में इसी तरह उन लोग रखता है, तो क्यों ना हम लोग अपने घर में इस तरह करके रखें, आसानी से सब्जी भी रह जाएगा और आपका सब्जी भी बर्बाद नहीं होगा। अगर लाइट नहीं रहेगा तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, इस तरह कीजिएगा तो। अब यहाँ पर हम पटल को इसमें हम डाल देंगे और अच्छी तरह से यहाँ पर हम कपड़ा को इसी के ऊपर हम डाल देंगे। जितना भी यहाँ पर पटल है एकदम फ्रेश रहेगा, एक भी पकेगा नहीं। अगर तीन से चार दिन अगर पटल रहेगा तो आपका पटल ख़राब नहीं होगा, नहीं सूखेगा, नहीं पकेगा और एकदम फ्रेश रहेगा, लगेगा अभी हम मार्केट से ख़रीद के लाएँ उसी तरह। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों। टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम गैस बर्नर लेकर के हम टिप्स दिखा रहे हैं। अक्सर क्या होता है, जब भी हम लोग खाना बनाते हैं तो इस तरह करके गैस बर्नर काला हो जाता है और बहुत ही गैस भी खर्च हो जाता है। यहाँ पर ना ही गैस खर्च होगा और नहीं आपका बर्नर काला रहेगा। यहाँ पर हम कैसे साफ़ करेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। यहाँ पर हम एक कटोरा में पानी लेंगे और बर्नर को हम इसमें हम डाल देंगे। यहाँ पर जो घर में सामान है उसी से ही हम यहाँ पर साफ़ करके हम तैयार करेंगे। एक पैसा यहाँ पर खर्च भी नहीं होगा और आपका गैस अगर महीना दिन चलता है तो डेढ़ महीना दो महीना तक आपका गैस चलेगा। यहाँ पर हम नमक डालेंगे। नमक डालने से आपका बर्नर में एक थोड़ा सा भी जितना भी कचरा फंसा हुआ है एक थोड़ा सा भी रहेगा नहीं, एकदम क्लीन हो जाएगा, बहुत ही जल्दी क्लीन भी हो जाएगा और आपका गैस बर्नर एकदम तुरंत साफ़ हो जाएगा और आपका समय भी नहीं लगेगा।
अब यहाँ पर हम थोड़ा सा हार्पिक डालेंगे। और हम हार्पिक डालने के बाद और एक चीज़ यहाँ पर हम डालेंगे। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा यहाँ पर हम क्या चीज़ डालेंगे। अब यहाँ पर हम हार्पिक डालने के बाद यहाँ पर एक चम्मच जैसा यहाँ पर हम व्हील सरफ डालेंगे। आपका पास जो सरफ है वही डाल सकते हैं। यहाँ पर हम व्हील सरफ का इस्तेमाल करते हैं तो वही वाला हम डाले हैं। अब यहाँ पर हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही और दिखाते हैं आपको 10 से 15 मिनट के बाद। आपके पास ज़्यादा समय है तो आप आधे घंटे के लिए छोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम बहुत ही जल्दी यहाँ पर हम साफ़ करके तैयार करेंगे और आप लोग के पास शेयर करेंगे। अब यहाँ पर हम एक बरस लेंगे, बरस से हम अच्छी तरह से घीस लेंगे हल्का हल्का। ज़्यादा यहाँ रगड़ने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगा। जब भी आपका बर्नर इस तरह करके काला हो जाएगा और चाहे कचरा वगैरह फंसा हुआ रहता है, अक्सर क्या होता है कचरा तो फंस ही जाता है, चाय जो बनता है दूध वगैरह जो गर्म होता है तो छेद सब बंद हो जाता है। तो इस तरह करके साफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा नमक डाल करके, तो बहुत ही आसानी से आपका गैस का बर्नर क्लीन भी हो जाएगा और आपका गैस का भी खर्च कम हो जाएगा। अभी ये वाला टिप्स अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, दूसरे के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरे दोस्तों। अब यहाँ पर हम दोनों साइड अच्छी तरह से हम बर्नर को हम घीस लेंगे और देखिए किस तरह यहाँ पर चमक भी आने लगा है। बर्नर जो है महीना में एक बार दो बार ज़रूर साफ़ करना चाहिए, तब जाके आपका गैस का भी खर्च कम हो जाएगा और आपका समय भी ज़्यादा नहीं लगेगा खाना बनाते समय। और जब भी आप साफ़ कीजिएगा तो थोड़ा सा नमक दे करके साफ़ कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप लोग का कैसा लगा ये वाला मेरा आइडिया। अब यहाँ पर हम हल्का हल्का दोनों बर्नर को हम साफ़ करके तैयार कर लेंगे और दिखाते हैं यहाँ पर हम धो करके मेरा बर्नर किस तरह एकदम क्लीन हुआ है। ये वाला टिप्स आजमा करके देखे, फिर हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों। अब यहाँ पर हम बर्नर को अच्छी तरह से साफ़ कर लिए, धो करके हम दिखा रहे हैं। देखिए कितना सुंदर यहाँ पर मेरा बर्नर एकदम क्लीन हो गया है। ज़रा सा मेरा ज़्यादा गैस भी ख़त्म नहीं होगा और बहुत दिन तक मेरा गैस भी चलेगा और एकदम तुरंत साफ़ होकर के तैयार हो गया है। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में। फिर हम अगले टिप्स इसी तरह लेकर के आएंगे।